हलो माई डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू लख्की एजुकेशन और आज हम देखेंगे लेक्चर नमर टू और चैप्टर नमर वन हमारा स्टार्ट हुआ था चैलेंजेज बिफोर नेशन विल्डिंग, हम बटने क्लास 12 की पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिक्स इन इंडिया सिंस इंडिपेंडेंज, तो ये सेकंड लक्षर में आज जो टॉपिक हम डिसकस करने वाले हैं, वो कम्प्लीट टॉपिक डिसकस करेंगे, पार्टीशन, पार 1947 में हमें आजादी तो मिली थी, मगर आजादी कैसे मिली थी, हमें उसकी कुछ कीमत चुकानी बड़ी, हालंकि उससे पहले भी बहुत सारी हमने कीमत चुकाई थी, आजादी प्राप्त करने के लिए, मगर आजादी मिली थी, तो हमारा जो भारत था, वो दो भागों में ब दिस्प्लेस हुए थे एक जगे से दूसरी जगे तो उनको बापस बसाना था ठीक है तो वो जो लोग जो डिस्प्लेस हो गए थे उनको बापस बसाने का जो प्रोसेस था हुई है तो इस वीडियो में complete जानेंगे कि partition कैसे हुआ ठीक है अब partition के दोरान हमें क्या-क्या समझ्या आई और partition होने के क्या consequence रहे परिणाम क्या रहे और partition का दर्द हमें आज तक आपको बता है जेलना पड़ रहा है आज तक हमारे और भारत और पाकिस्तान के बीच में जो relation है वो मतुर relation नहीं है अभी तक हमारे और पाकिस्तान के relation बहुत खराब है ठीक है और बैसे तो partition होना ही नहीं चाहिए था क्योंकि जो partition किया गया था वो किया गया था उन्दा basis of religion कि जितने भी मुसलिम होंगे उनका एक देश बनाय जाएगा जिसको पाकिस्तान बोला जाएगा और हिंदुओं का एक देश बनाय जाएगा जिसको हिंदुस्तान बोला जाएगा ठीक है हालंकि हिंदुओं ने डिमांड नहीं जी थी मगर यह जो मुसलिम लेक ती उसकी डिमांड थी कि आलक से मतलब जो मुसलिम डॉमिनेटेट रीजन से उनको मतलब एक पाकिस्तान बन मुसलिम लेक अडिए अधर की साइडम जाता है तुष्ट पाकिस्तान और यहां बना दिया जाता है यहाँ पर जो लोग ते और यहां पर जो लोग थे दोनों का किलचर अलग अलग ता ठीक है और पाकिस्तान इस कल्चर को अलग अलग कल्चर को एक नहीं रख पाया जैसे हम कहते हैं अपने देश में बड़ी क्या खूबसूरती है हमारी कि हमारे यहाँ पर unity and diversity वाला देश बोलते हैं बारत को कि बारत में कितने सारी diversity हैं कितने सारी cultures हैं कितने सारे religions के लोग रहते हैं कितनी सारी language बोली जाती हैं तब भी अपना प्यारा भारत है वो कैसा है United है और पाकिस्तान इस unity को बहुत ज्यादा लंबी समय तक नहीं रख पाया आपको बता है 1947 में आजाद हो गया था इंडिया से अलग हो चुका था हमारा ही भाई है ह मतलब निकला है हम सही हालंकि हमारे लिए बड़ा कट्र दुस्मन बना पड़ा है वह इनकी सोच है होप आने वाले समय में हमारे रिलेशन इनके साथ अच्छे हो जाए इनके लोगों में समझधार ही आए खेर वो फ्यूचर की बात है तो यह ज्यादा समय तक इसको एक ही इस पाकिस्तान ठीक है और यह जो यह इस्ट पाकिस्तान था यह बंगाल में से लग हुआ था यहां पर पहले पूरा बंगाल ऊपर ना होज अंग्रेजों का परपश था कि हिंदु मुझ्लमेक ना हो इसलिए इनको डिवायड कर दो इधर वाला बंगाल लुटे थे यहार वाला ब SEC बंगाल स Communist 10 2007 पाकिस्तान पर 1971 मन जाता है बंगलादेश ठीक है न यह पार्टीशन के टाइम की कुछ पिक्स हैं जिसमें आपको देखो बहुत सारे लोग डिस्प्लेस हुए थे पाकिस्तान से हिंदुस्तान की तरफ और हिंदुस्तान से पाकिस्तान की तरफ डिस्प्लेस्मेंट हुए थ पताते हैं सकतर लाख लोगों का क्या हुआ था मुझमेंट वड़े लेवल पर क्या हुआ था माइगरेशन मालों जाता है यह इंडिय पाकिस्तान यह स्प्लेट भाथा इंडिया पाकिस्तान दोनों अलग-अलग हो चुके थे तब लोगण डिस्प्लेश हुए घर अपने आज पता चला यह इस घर में रह रहे हैं और यह घर तो पाकिस्तान में आएगा और यहां पर हिंदू रह रहे हैं तो हिंदू के घर छोड़ के अपना इधर की तरफ आ रहे हैं हिंदूस्तान की तरफ आ रहे हैं हिंदूस्तान में पता चला कुछ मुस्लिम लोग रहे हैं उन वो लोग छोड़ छोड़ के पाकिस्तान की दरब जा रहे हैं बहुत सारी समझ्चाएं आए थी वह सारी चीज़े देखंगे को कैसे क्या-kया समझ्च आएं पार्टिशन के दोरान वो सारी चीज़ेंगे तो टॉपिक है अपना पार्टिशन हुआ तो लोग एक जगे से दूसरी जगे जाएंगे लोग थे वो पाकिस्तान में जाएंगे पाकिस्तान के जो लोग थे ओ दो एक Christians एनके इसारी चीज हैं तो 14-15 अगस्त 947 कि नॉट वर्न डू नेशन स्टेट स्केयड अग्जिस्टेंस तो आपको पता 1947 दो धे इप्रस एैं जो देश एक्जिस्टेंस में आते हैं एक आता है प्यारा भारत हमारा और एक पाकिस्तान तो इधरवाला पाकिस्तान और एक इधरवाला पाकिस्तान इसको हम बोलते हैं इस्ट पाकिस्तान इसको हम बोलते हैं वेस्ट पाकिस्तान 1947 के टाइम पर मगर बाद में इसको बंगलादेश बोला जाने लगा और इधरवाले पाकिस्तान को पाकिस्तान बोला जाने लगा तो दो आपको पता है अब अंग्रेज रूल करते थे हाँ तो अंग्रेज उन्हें मतलब इस चीज़ को सब्वोड भी गया था अंग्रेज भी चाहते थे कि जाते-जाते हिंदुस्तान के टोकोड़े ज्यादा हो जाएं कि हमारे सर्दार वालब भाई बटेल की मतलब मेहनत है जिसन में 565 प्रिंसिली स्टेट को भी एक हिंदुस्तान में करवर्ड कर दिया था यह पार्टीशन वाली पार्टीशन के बाद एक और समझे हम देखेंगे कि यूनिफिकेशन ऑफ प्रिंसिली स्टेट वह अगला टॉपिक आएगा तो फिलाल तो आप ध्यान दो कि पार्टीश हो गए और इसलिए पाकिस्तान ने क्या टिबं किया था कि मुस्लिम के लिए हुगा मुस्लिम के लिए क्या हुगा एक सैपरेट कंट्रीज मुस्लिम ने च्टू अटिख Сबाम देखेंगे हम चाहते हैं कि पाकिस्तान देश बने सिर्फ किसके लिए मुस्लिम इसके लिए पाकिस्तान देश बने मगर ये जो मुस्लिम लीग ने जो ये थियोरी दी ती टू नेशन थियोरी इसका अपोज किया था किसने अपोज किया था इसका जो हमारी जो कॉंग्रिस थी इंडियर नेशनल कॉंग् से 1940 पॉलिटिकल कंप्टिशन बिटिमिन कॉंग्रेस एंड मुस्लिम लीग एंड बिटिस रॉल लीड टू दी डिसीजन फॉर दी क्रियेशन पाकिस्तान तो कुछ ऐसी पॉलिटिकल कंडिशन बनी और कुछ कॉंप्टिशन ज्यादा ही बढ़े गया कॉंग्रेस और मुस्लि 1947 में ठीक है थोड़ा सा मुस्लिम लीग के अबारे में अगर आप जान ले तो ज्यादा अच्छा रहेगा मुस्लिम लीग एक पॉलिटिकल पार्टी थी जो डिमांड कर रही थी अलग से पाकिस्तान की इसी ने टूनिसन थियोरी को सपोर्ट किया था और मुस्लिम लीग का बाद ही मुस्लिम लीग की स्ताफना होती है और मुस्लिम लीग ने ही मुस्लिम लीग नहीं का था कि जो मुस्लिम मैजोर्टी मुस्लिम मैजोर्टी नेशन स्टेट बनना चाहिए जिसका नाम है पाकिस्तान मतलब मुस्लिम लीग चाहती थी कि जो एरिया मुस्लिम डॉमिन चीज आप ध्यान रखना है इंडियन नेशनल कॉंग्रेस यह हमारी उस समय की पॉलिटिकल पार्टी थी जो हमारा फ्रीडम श्ट्रकल था उसको लीड कर रही थी इंडियन नेशनल कॉंग्रेस की स्थापना होई थी 28 दिसेंबर 1885 ध्यान देना इसकी स्थापना बहुत इंपोर्टेंट है 1885 में इसकी स्थापना हो चुकी थी और इसको फांड गया था फांडर थे इसके एलन ओक्टावियन हूम या इनकों सौर्ट में बोल देते हैं एयो हूम इनके फांडर्स थे और एक चीज़ और ध्यान रखना इसके जो पहले प्रसीडेंट चुने गए थे इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के पहले प्रसीडेंट चुने गए थे वो थे कहानी है अब कहानी तो क्या दर्दनाग कहानी है ठीक है हमें समझना पड़ेगा भारत की इस्ट्रिक कि 1947 में हमारे साथ क्या हुआ था वो हमें पता होना चाहिए और यह जरूरी भी है ठीक है तो इस डिवीजन बाट नोट ओनली वेरी पैनफॉल बट अलसो डिफिकल टू decides and implement अब सोचो पहले भारत ये पूरा की पूरा भारत हुआ करता था अब कैसे डिसाइड करोगे की कौन सी जगये हम पाकिस्तान को देंगे कौन सी जगये हिंदूस्तानց को देंगे तो इतना आसान नहीं था कि यहां से Line की तो कितने सारे тогда stick H करोगे तो यह इतना आसान प्रोसेस नहीं था है बहुत पेंफुल था क्योंकि जब पार्टीसिन हुआ था तो उसके बाद दंगे भढ़क गए थे बहुत सारे लोगों का जान मान के हाली हुई थी लाखों लोग मारे गए थे इतना ज्यादा पेंफुल था है ठीक है और तो मैजोर्टी identify का मतलब समझ लो देखो मैं यहाँ लिख देता हूँ एक तो iki और एक कहें मैज़डी से समझ लो यह एक बार केलिडा को झालगे है थे लहीं आज़ने की सकंतर जादा रहे हैं लॉटा का मतलब मेंशर्टी संक्या च्छ अब आप देखो यहां पर संक्या किसकी ज़्यादा है तो बॉइज हे यहाँ परโज किसमें हैं फूर्शी calorine में सब्सक्राइब से हैं यहां पर मॉल्ली 740 विसे नाघ हिंडूज है नुन अग सकंव कद द На आधार जो रखा गया था कैसे रखा गया था कि हम किस किस जगे को कैसे partition करेंगे कैसे उसको divide करेंगे वो divide का आधार था principle था religious majority जिस religion की majority जादा होगी उस religion के आधार पर हम इसका partition कर देंगे this basically means that areas where Muslims were in majority would make up the territory of Pakistan and the rest was to stay with India मतलब जहाँ पर Muslims जादा होंगे वो area किस में चला जाएगा पाकिस्तान में चला जाएगा और बच्चा कुछा area किस में आ जाएगा इंडिया में आ जाएगा ठीके this idea might appear simple but presented all kind of difficulties अब यह इतना आसान नहीं था कि अब डिसाइड करो कहां कहां पर कुण कुण से जादा Muslim majority area जें तो ऐसी कई सारी जगे थी तो यह idea देखने में तो simple लगता है बड़ी यह बहुत सारी difficulties इसके साथ थी first of all आप देखते हैं क्या क्या difficulties नहीं आप जो partition के लिए partition के लिए तो बोल दिया partition होगा अंगरे जुनों भी बोल दिया और Muslim League भी demand कर रही थी और इसका आधार भी रख दिया religious majorities अब करें कैसे तो सबसे पहली सबसे बड़ी समझा दी दियरवाज no single wealth of Muslim majority areas in British India सबसे बड़ा challenge बहुत important है तीन-चार जो challenges जो देखते हैं कि partition के सामने partition करने करने का टाइम पर कौन-कौन से challenges आये थे अब भाई ये पूरा पहले बेटिस इंडिया था अब इसमें ऐसा कोई एक जगे नहीं मिली कि मानलो इस जगे पर पूरे में Muslim हो या इस जगे पर पूरे में Muslim हो या इस जगे पर पर मुस्लिमी मुस्लिम रहते हूं इसमें पूरे मतलब ब्लटिस इंडिया में दो जगे आइदेंटीफाई की गई जहां पर मुस्लिम कंस्ट्रेसन जादा था एक तो वैस्ट में और एक इस्ट में वैस्ट में यह वाली जगे यह बंगला देश देखाई यह दो यहां पर बाकी पूरे देश में फैले हुए थें, अब ऐसा नहीं है, कि यहां पर एक पाकिस्थान, यहां पर पाकिस्थान, यहां पर पाकिस्थान यहां पर बहुत करवड़ी हो जाएगी, इसे के लिए लड़ाई थोड़ी चल राई थे, हमारी अंग्रेजीों से 200 सालों से ज़्यादा हमने संगर्स किया और आजादी पाई इस दिन का इंतियार थोड़ी था तो यहां पर बहुत बड़ा समश्या क्रियेट हो जाती है तो there was no way these two parts could be join अब ऐसा भी नहीं देखो भाई अब यहां पर सोचो यह दो एरिया तो मिल गए अब इनको मिला तो नहीं सकते हैं किसी तरह से कि यह बीच में रोड डाल दो के ऐसा तो possible नहीं है कि बीच ओ बीच में से अब यह दो एरिया तो identify कर लिए अब इनको मिलाने का हमारे पास कोई थरीखा नहीं था इसलिए decide किया गया कि जो पाकिस्तान होगा वो पाकिस्तान में दो टेरेटरी होगी एक तो होगा East पाकिस्तान और एक होगा West पाकिस्तान ठीक है तो दो पाकिस्तान बने थे हालंकि दोनों का कल्चर अलग था यहां पर उर्दू भासा बोलने वाले जादा थे यहाँ पे बेंगॉली कल्चर के लोग थे ठीक है न और यहाँ पे पंजाबी वाले कल्चर के जादा लोग हुआ करते थे तो आइडिया यही था कि अब जो नया पाकिस्तान होगा हालंकि अब दो टेरिटरी मतलब उससे में देखी गई थी यहाँ पे मुस्लिम कंस्ट्रेशन जादा है यहाँ यहाँ पे फाइनली यह हुआ कि एक बेस्ट पाकिस्तान बनेगा और एक इस्ट पाकिस्तान बनेगा ठीक है न तो गहरे थे ठीक हमें पाकिस्तान होना चाहिए मगर कुछ जगे पर मुस्लिम से वो चाहते थे कि हम भारत के साथ ही रहे हम पाकिस्तान में नहीं जाना चाहते एक ब्यक्ति हैं फेमस परसिनल्टी जिनका नाम है खान अब्दुल गफपार खान ध्यहां देना खान वैस्ट फ्रंटियर प्रॉबिंस इसको सौरड़ें बो Лmm F P Northwest Frontier प्रॉबिंस यहां पर आता है Northwest Frontierać को फ्रंटियर गांदी के नाम से जाना जाता है ध्यान देना अरदील को फ्रंटियर हूज को सीधा सरता आ सकता है कि किस व्यक्ती को Frontier Ghandi के नाम से जाना जाता है तो आपको बताना है खान अबदुलगपार खान जी को Frontier Ghandi के नाम से जाना जाता है इन्होंने टू नेशन थेовरी का अपोज किया रहे नोंने का कि ये बिलकुल गलत है और हम बिलकुल पाकिस्तान में मर्ज होना नहीं चाहते हैं ये भी मुस्लिम थे मगर इन्होंने इस चीज़ को reject कर दिया मगर इनकी बात ignore कर दी जाती है और North Western Frontier Province को मिला दिये जाता है पाकिस्तान के साथ इन्होंने आवाज रेज की अपनी आवाज उठाई मगर इनकी आवाज किसी ने ने सुनी और फाइनली उसको भी मर्ज कर दिया था यह आज का प्रजेंट पाकिस्तान है यहां पर आप देख सकते हूँ यह है North Western Frontier Province इसको भी मर्ज कर दिया था पाकिस्तान के साथ यह नहीं चाहते थे खान अब्दुलकफार खान जी नहीं चाहते थे कि हम पाकिस्तान में मिलें मगर इनकी आवाज भी दबा दी जाती है ध्यान देना Frontier गांदी के नाम से जाने जाता है 6 February 1890 को जन्म गवा था 20 January 1988 को इनकी डेथ हो जाती है ठीके ना तीसरी प्रोबलम क्या थी तीसरी प्रोबलम यह थी कि देरवाज two of Muslim majority provinces of British India पंजाब और बंगाल मतलब जो British इंडिया था वहाँ पर दो जगए ऐसी थी जहां पर क्या थे मुस्लिम बहुत ज़्यादा रहा करते थे एक तो इधर पंजाब वाले एरिया में और दूसरे इधर बंगाल वाले एरिया में पंजाब एंड बंगाल हेड वेरी लार्च एरियाज फिर नोन मुस्लिम्स वर इन मैजोर्टी अब देखो पंजाब और अब ऐसा नहीं कि पूरा यह सब बंगाल है अब बंगाल में ऐसा नहीं पूरा की पूरा बंगाल जो है मुसलिम्स का बरा हुआ है यह पूरा की पूरा पंजाब है हम मुसलिम्स ही मुसलिम रह रहे हैं इन में कुछ एरियाज ऐसे हुआ करते थे जह पाकिस्तान सोरी पंजाब और बंगाल ये दो ऐसे एरिया थे ये दो ऐसे मुस्लिम में मैजर्टी प्रोविंसे हुआ करते थे ब्रिटिस इंडिया गे जहां पर कुछ जगे इनकी ऐसी हुआ करती थे जहां पर नौन मुस्लिम से भी मैजर्टी में हुआ करते थे फिर अब इ यह डिसाइड किया गया कि जहां पर जादा मुस्लिम मेजोर्टी होगी वो तो पाकिस्तान में चला जाएगा और जहां पर कम मुस्लिम मेजोर्टी होगी वो हिंदुस्तान में जाएगा तो आपको पता है पंजाब में से एक पंजाब तो अपने पास और एक पंजाब उनके night of 14-15 अगस्त यह decision पंदरे और 14-15 अगस्त को नहीं लिया गया था अब 15 अगस्त को यह decision नहीं लिया गया था कि कौन कौन सा एरिया कहां कहां पर मतलब मिलाए जाएगा को कहां था तो बहुत सारे लोगों को प्ता ही नहीं था कि अब हम हम पाकिस्तान में बैठे हैं इस हचानक बता चला तो यह तो उनके लिए प्रकार से बहुत बड़ा सदमा हो गया तो the partition of these two provinces close the deepest स्ट्रोमा और पार्टीशन मतलब बहुत बड़ा धक्का लगता है बहुत बड़ा सद्मा लगता है लोगों में जब इन दोनों प्रोविंसे का क्या गिया गया था पार्टीशन किया गया था कौन-कौन से प्रोविंस का एक तो पंजाब प्रोविंस का और यह बंगाल प्रो डिज़ेंगोली धुरे हैं यहां पर पहले बंगाल करता था परिटी संग यह इस बंगाल हो गया को ्म ngs और इस बंगाल ही बाद में क्या बन जाता है ठीक है माइनोर्टी मैजर्टी का कोंसेप्ट मेंने आपको बताया था जहां पर अब जैसे देखो यह blue और यह green दो प्रकार के लोग दिखा रखें तो blue की संक्या तो चार है, green की संक्या ज्यादा है तो blue किस में हो जाएंगे, blue हो जाएंगे minority में और green हो जाएंगे majority में ऐसी यहाँ पर एक बंदा है, यहाँ पर कई सारे बंदे है तो यह minority में आ जाएगा और यह majority में आ जाएगा ठीके ना, अगली problem क्या थी, अगली problem यह थी the most intractable of all the problems of partisan this was the problem of minorities on the both sides of border अब देखो सबसे ज़्यादा खतरनाक problem क्या थी अब सोचो, यह तो इधर पाकिस्तान बन गया, इधर मालोज अविश हिंदुस्तान बन गया, अब ऐसा नीथा कि हिंदुस्तान में से सारे मुसलिम यहाँ पर आ गए और ऐसा भी नींथा, कि जो पाकिस्तान जो बना thé थी Muslims के लाबा वो किस में थी minorities में नहीं थी अब सबसे बड़ा समश्या किसको आती है इन minorities को आती है हिंदुस्तान में Muslims को और पाकिस्तान में हिंदूज और सिक्षों को इनको सबसे बड़ी समश्या आती है तो lack of lack of Hindus and six in the areas that were now पाकिस्तान and equally large number of Muslims on the Indian side of Punjab and Bengal and to some extent Delhi and surrounding areas found them trapped अब देखो जब partition हुआ था तो लाखों Hindus, लाखों Sikh वो जिन एरिया में थे वो अब पाकिस्तान बन चुका था तो अब पाकिस्तान के लिए बड़ी समश्या आ गई क्योंकि अब पाकिस्तान चोड़ कर उनको जाना था ऐसी similarly भारत में भी पंजा, बंगाल के लाबा डेली और इसके आसपास के एरिया में बहुत सारे से Muslims थे, वो अब इंडिया में थे, तो उनको कहा जाना था, पाकिस्तान में जाना था, ठीक है अब उनको ऐसा लगने लगा, कि यार हम तो खुद के घर में क्या हो चुगे है, पता चला, जिस घर में मालो कोई हिंदू है पाकिस्तान में, अब उसको पता चला कि यह तो पाकिस्तान में तो मुझे घर चोड़ गए, जाना बढ़ेगा, तो जो पुर्खों की जमीन थी, पुर्खों से, मतलब कई पीडियों से यहां पर रहते आ रहे थे हैं, खुद के घर में यह लोग क्या बन जाते हैं, एलियर बन जाते हैं, और इनको फिर यहां से छोड़ कर जाना बढ़ा, ठीक है, और उसी समय दंगे भी भढ़क जाते हैं, हिंदू मुस्लिम से चिड़ करने लग जाते हैं, मुस्लिम से चिड़ने लग जाते हैं, तो पाकिस्तान में हिंदू को कतले आम करने लग जाते हैं, लोग बाग, हिंदूस्तान में मुस्लमानों का कतले आम करने लग जाते हैं, तो दोनों तरब से दोनों कम्यूनिटीज को क्या होता है, बहुत ही टॉन पर क्या होने लगते हैं जो मैजोर्टी वाले लोग ने लगते हैं यह टेक्क होते हैं लोग रिख्शे स्केल अपग वॉ platform किसी ने भी यह इतना सोचा नहीं था कि यार जब हम पार्टीशन करेंगे तो यह समश्या भी आईगी और किसी को यह बढ़े स्केल पर जो हत्याएं हुई थी बड़े स्केल पर जो महिलाओं के साथ दुर बेबार हुआ था बड़े स्केल पर जो लोग इधर से उदर ट्रां पर जब होई थी यह समश्या कम की जा सकती थी अगर यह पार्टीशन हरवडी में ना होता अगर इसको सांथी से सुल जाते तो यह यह बताए जा रहां कि कि किसी ने भी यह आंकलन नहीं किया था कि प्रोब्लम इतनी बड़ी होगी और इसको हैंडल करना भी बड़ा डिफ में तो जो पॉलिटिकल लीडर्स थे और लोग थे वो सोच रहे थे कि ये डंगे कैसे टेंपरेरी हैं और बहुत जल्दी कंट्रोल में हो जाएंगे मगर ऐसा नहीं हुआ डंगे आउट ओफ कंट्रोल हो जाते हैं भयानक बड़े लेबल पर क्या होता है हत्या होती है बड़ साइड में जो माइनवर्टी थी उनके पास कोई ऑप्सन नहीं बचा था उनको अपने अपने घर खाली करने थे जैसी उनको नोटिस मिली कि आपको यहां से हिंदुस्तान जाना है और हिंदुस्तान के लोगों को मुझव मुसलिम थे उनको पाकिस्तान जाना है तो उनके पास कोई ऊप्सन नहीं था सिवाए घर छोडने के उनके पास कोई अप्सन नहीं था तो इसलिए पार्टीशन में लोग एक जगह से दूसरी जगह गे तो यह तो हुई पार्टीशन वाली कहानी अब हम हम देखने कि consequences क्या हुए partition के क्या क्या परिणाम हुए परिणाम जानना पहुत जरूरी है सबसे पहले the year 1947 was the year of one of the largest most abrupt unplanned tragic transfer of population that human history has known ध्यान देना इत्मानब इत्यास में अब तक का सबसे बड़ा ये क्या हुआ population का transfer हुआ बहुत unplanned तरीके से बहुती ज़्यादा दुखद transfer हुआ था इसमें लाखों लोगों ने क्या गवाई अपनी जान गवाई थी there were clings and atrocities on the boss side of the border border के दोनों साइड में हिंदुस्तान साइड में भी और पाकिस्तान साइड में भी बहुत बड़े लेवल पर लोगों की हत्यां की जा रहे थी उन पर अत्याचार किये जा रहे थे in the name of religion people of one community ruthlessly killed and maimed people of other communities सिर्फ धर्म के नाम पर लोग एक दूसरे से मतलब नफरत कर रहे थे एक दूसरे को बुरी तरह से कतले आम मचा रहे थे cities like lahore, amrissar, kolkata became divided into communal johns तो ये जो city थी ती lahore, amrissar, kolkata इन में communal john बन गए communal johns का मतलब है कि ये area muslims का है, ये area hindu का है, hindu बाले area में अगर कोई muslim है तो उसको मार रहे थे muslim बाले area में कोई hindu है तो उसको मार रहे थे, घर घर में जाकर मतलब कतले आम कर रहे थे थोड़ा सा border movie जो movie आई थी, गदर movie उसमें scene आप देखना यही हालत मिलेगी बहुत बड़े level पर क्या हुआ था, कतले आम हुआ था, और ये तीन सहर क्या बन जाते हैं, communal zone बन जाते हैं, लाहूर, अमरिसर और कोलकाता, लाहूर आजगी डेट में पाकिस्तान में, अमरिसर, कोलकाता दोनों, भारत में Muslims would avoid going to areas where mainly Hindus और Sikhs lived, similarly the Hindus and Sikhs stage away from the areas where Muslims predominance मतलब इस समय पर जब ये partition हो रहा था, उस समय Muslims को डर लग रहा था, हिंदू और Sikh वाले area में, वो जा नहीं रहे थे, क्योंकि हिंदू बाले और Sikh वाले area में Muslim जा रहे थे, तो क्योंकि पहले नफरत बहुत ज़्यादा फैल चुगी थी, तो Muslims को वहां पर कतले आम किया जा रहा था, साथ की साथ में, हिंदू और Sikh भी बिलकुल दूर रहे थे, वो भी डर रहे थे, कहां पर जाने से डर रहे थे, Muslim predominance वाले area में, जहां पर Muslims majority में थे, forced to abandon their homes, moved across borders, people went through immense suffering, चबर दस्ती उनको अपने घर से घर छोड़ कर जाना पड़ा, बॉर्डर क्रोस करना पड़ा, इस समय अब इतना आसान नहीं था, आप सोचो आप घर में, जिस घर में रहे रहे हैं, कहरें कि अब ये घर आपका ही नहीं है, छोड़ कर जाब ये देश, कहा जाए कि अब ये तुमारा नहीं है, जाओ आप तो आप इस देश के होई नहीं, तो बड़ा दुख था, इतना बड़ा पेनफुल था ये वाला जो सीन था, जो पार्टीशन तो हो गया था, इसलिए गांदी जी ने कहा था कि एक तरफ तम कोशिया मना रहें, और दूस तरफ हिंदुस्तान में भी और पाकिस्तान में भी टेंपररी ऐसे केम्प बनाए गए, इनको हम बोलते हैं, रिफ्यूजी केम्प, क्या बोलते हैं, रिफ्यूजी केम्प, सोचो अगर ये पाकिस्तान में, तो हिंदुस्तान से जो भी रिफ्यूजी आएंगे, अब देख देना पड़े इच्छे अभी नहीं देना पड़े वो डिपेंट क्योंकि बहुत कई मैनों और साल मतलब लोगों ने इन रिप्यूजी केम्प में गोजारे ठीक है न डे ओपन फांड लोकल एडमिनिस्टेशन पुलिस इन वोट तिल रिसेंट्ली देर ओन कंट्री अब जब इनको लोकल अपने घर पर मिलती थी यहां जहां पर रहते थे पहले जितना पुलिस इनको सपोर्ट करती थी पहले जितना इंका जिनकी सरकार इनको सपोर्ट करती THी अब यहां रिफ्यूजी केम्प में कोन इनका इतना ज़्याधा ख्याल रखेगा ठीक है तो ये बहुत से जा सकते थे वो ट्रेंज से गए तो बॉर्डर क्रोस करने के लिए जो जो उनके पास साधन थे सभी साधनों से गए तो बहुत सारे लोग तो बाइक फुट मतलब पैदल भी जाने लगे मतलब एक बॉर्डर से दूसरे बॉर्डर पैदल ही उन्होंने क्या किया बॉर्डर cross किया, even during this journey they were often attacked, killed and raped बताओ कितनी खतरनाक बात है जब वो लोग एक जगे से दूसरी जगे जा रहे थे तो उन पर attack हुए, उनको मारा गया, महिलाओं का रेप किया गया कितनी मतलब दर्दनाग यहां पर कहानी है, thousand of movements were abducted on both sides of the border दोनों साइड में, हजारों महिलाओं को क्या कर लिया गया, abduct कर लिया, मतलब उनका अभरण कर लिया गया they were made to convert to the religion of the abductor and were forced into marriage, महिलाओं को जबरतस्ती उनका धरम चेंजे कर वाये गया और उनसे जबरतस्ती क्या किरवाई गई साधी करवाई गई in many cases, women were killed by their own family members to preserve their family owner ab सोचो, कई सारे, मतलब घर तो ऐसे थे कई सारे परिवार तो ऐसे थे कि उनकी महिलाओं को उनके साथ कोई अत्याचार ना हो महिलाओं को कोई आपरहर ना कर ले महिलाओं से जबरतस्ती को इनका धर्म चिंजना कर दे और इसी बज़े से अपने घर की मतलब लाज बचाने के लिए कई family members ने तो अपने घर की महिलाओं को मार दिया सोचो कितनी बुरी इससे ज़्यादा दर्धना क्या होगा जब घर में खुदी महिलाओं को क्या करना पड़ रहा है मारना पड़ रहा है सिर्फ लाज बचाने के लिए जित बचाने के लिए ऐसी condition यहाँ पर पैदा हो गई थी Many children were separated from their parents कई सारे बच्चे अपने parents से बिचड गए थे बिचड जाते हैं ठीक है मुवीज देखना कई सारी मुवीज मैं ऐसे आपने देखा हुआ भारत मुवी आई है इस पर और एक वो मैंने गदर बताई है कई सारी मुवीज बनी है तो कई सारे बच्चे के आउ जाते हैं बिचड जाते हैं पने parents से बिचड जाते हैं Those who did not manage to cross border found that they had no home अब कुछ लोग जो मतलब border नहीं cross कर पाये थे तो simple सी बात है उनको घर तो छोड़ने पड़ेंगे तो उनके पास तो कुछ घर बर था ही नहीं For lack of these refugees, the country's freedom means life and refugee camp तो ऐसे जो लाकों लोग जो एक जगह से दूसरी जगह आएं एक देश से दूसरे देश में आएं तो उनको तो जिंदगी कहां गुजारनी पड़ेगी कि अपने refugee camp में गुजारनी पड़ेगी, अब सोचो, कितने सालों से हम अंग्रेजों से संगर्ज कर से आरे से कि हमें अंग्रेजों से आजादी मिलेगी, आजादी मिल गई, अब क्या हुआ, अब लोग इधर से उधर जा रहे हैं, तो उनको कई साल तो कहां कहां गुजारने पड़े, रिफ्यूजी केम्प में गुजारने पड़े, तो उनका आजादी का मतलब यही था गया, रूथलेसनेस अब दी किलिंग्स अब सफरिंग्स अब डिस्प्लिस्मेंट एंड वॉइलेंस इन दियर नोबल्स, सौट, स्टोरीज, पॉइम्स और प्लिम्स, तो दोनों ही साइड से जो लेखक थे, राइटर्स थे, पॉइट्स थे, फिलिम मिकर्स थे, पारत और पाकि दोनों तरब के, तो यह जो रूथलेसनेस, जो मतलब बुरी तरीके से लोगों को मारा जा रहा था, लोगों पर अत्याचार किया जा रहा था, इसके खिलाब यह जो गठना हो रही थी, जो बॉइलेंस हो रहा था, इसको उन्होंने अपने नोबल्स के दुरू, चोटी-च इन्होंने बताया, इन्होंने क्या बताया, इन सभी लोगोंने बताया, कि लोग जो मतलब बच गए थे, सर्वाइब कर पाये थे, पार्टीशन के दोरान जो बच गए थे, वो खुद कहते थे, जो लोग मतलब सोचो पार्टीशन हो गया, अब हिंदुस्तान से पाकिस्ता चले गे थे और सर्वाइब कर रहे थे बाद में उन्होंने बताया कि भाईया यह पार्टिशन नहीं हुआ यह दो देश नहीं बने यह क्या हुआ है तो पार्टिशन बाज अब ध्यान देना पार्टिशन जब हुआ था तो उसमें सारी चीज़े बाटी गई प्रॉपर्टिशन का डिविजन किया गया था पॉलिटिकल डिविजन तो हुआ हुआ था एड्मिरिस्टेटिव मशीन दी ती उसका भी डिविजन किया गया था इन सब चीज़ों के अलावा फैनेंशियल असेट्स का डिविजन हुआ टेबल, चेर्स, टाइपर्टर, पेपर क्लिप्स, बॉक्स, न्यूजिकल इंस्ट्रिमेंट्स, पुलिस्वेंट इन सब चीज़ों का क्या हुआ रिविजन हुआ गवर्मेंट के जो एमप्लोई थे वो भी डिवाइड हो चुके थे इन सब चीज़ों का डिविजन हुआ अब सोचो, जो लोग मतलब साथ में रहते थे, जो कम्यूनिटीज एक दूसरे के साथ में रहते थी हमेशा, वो अब क्या बन चुके थे, नेवर बन चुके थे, पड़ोसी बन चुके थे पांच से दस लाख लोगों का क्या हुआ, इसमें मरत्य हो गई, सिर्फ किसकी बज़े से पार्टिशन की बएसे, तो बताओ कितना अच्छा पार्टिशन है, ऐसा पार्टिशन चाहिए था, यही थी क्या मतलब आज़ादी का मतलब, आज़ादी मिलेगी तो हम 8-10 लाख ल आई थी, और इस नफरत का बीज बोया गया था, अंग्रेजों के द्वारा भारत में, ठीक है, जो बंगाल का पार्टिशन कर दिया था, ठीक है, और कुछ लोग इसको समझ नहीं पाए, अंग्रेजों की चाल को, तो खैर, आप समय गुजर गया, तो अब हमें इस से लेसन सीखने की जरूरत है कि कभी भी कम्यूनिटे में, कभी भी आस-पास, आपस में एक दूसरे के प्रती नफरत नहीं पहलाना είναι, क्यों यह नफरत धीरे-दीरे, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, तो यह समाज के लिए, देश के लिए, सब के लिए, क्या होती है, आनीका तो आपको पता जब देश हमारा आजाद हुआ था एक तो हमारी बैसे ही कंडिशन बहुत खराब थी पैसे बैसे इतने जादा हुआ नहीं करते थे गरीबी बहुत जादा हुआ करती थी नया देश था सरकार चलाना हमको आता नहीं था पहली बार हमारे आद में सरकार आई थ थे इनके लिए घर दिलबाना इनके लिए खाना पीना एजूकेशन इंप्लोइमेंट ये सारी चीजों को भी मेनेज़ करना बहुत जादा समश्या बढ़ जाती है ठीक है तो हमारे जो लीडर हुआ करते थे हमारे आजादी आजादी के लिए जब हम संगर्स कर रहे थे अंग्रेजों के खिलाप उन्होंने कभी भी इस टू नेशन त्योरी को सपोर्ट नहीं किया था फिर भी रिलीजन के आधार पर क्या हो पाया यह पार्टीशन हो गया कभी भी हमारे जो फ्रीडम फाइटर से उन्होंने नहीं सोचा था कि देश जब आजात हो जाएगा तो हम बट जाएंगे फिर भी यह पार्टीशन हुआ कुछ ग्रीड लोगों की बज़े से लालची की बज़े से जो सत्ता के भूगे थे ठीक है ना इवन आप्टर लार्ज स्किल माइग्रेशन ओफ मुस्लिम्स तू दी न्यूली क्रियेटेड पाकिस्तान दा मुस्लिम पॉबलेशन इंडिया अकाउंटेड फॉर 12 परसेंट अप दी टॉटल पॉबलेशन इन 1951 सोचो हमा भारत में जितनी भी पॉबलेशन दी उसका 12 परसेंट कों थे मुस्लिम्स ते यह डिवीजन होने के बावजूद भी अब सोचो भारत में तो फिर समस्या तो पार्टीचन है ओल्रेडी क्रियेटेड सीवियर कंफ्लिक्ट बिटीन टू कम्निटीज तो दो गुरुपों में तो इन के पीछे आपको बता है पॉलिटी कल इंट्रेस्ट था मुस्लिम लीग चाहती थी पाकिस्तान बने और वो खुद राज करें और इन्डियन नेशनल कॉंग्रेस अलग चाहती थी ठीक है कि जल्दी से जल्दी हम भी सासन करें तो कहीं ना कहीं मतलब पॉलिटिकल ल बनाए गया थी ताकि Muslims के इंट्रेस्ट को प्रोटेक्ट कर सके मुस्लिमों के हितों की रच्छा कर सके कॉलोनियल इंडिया में मुस्लिम लीग को बनाए गया था मैंने बताया था 1906 में इसको बनाए गया था तो मुस्लिम लीग ही शुरुआ से सबसे आगे थी कि हम मतलब मुस्लिमों के लिए एक सेपरेट मुस्लिम कंट्री बनवाएंगे there were organizations which were trying to organize Hindus in order to turn India into a Hindu nation और अब जैसे मतलब Hindu जैसे ही क्या होता है partition हो जाता है Muslims कहां पर चले जाते हैं पाकिस्तान में चले जाते हैं और जैसे Muslim League डिमांड कर रही थी कि हम अलग से Muslim nation बनाएंगे और बन भी गया ऐसे ही भारत में भी कुछ organization थे हम भी अब एक काम करेंगे हिंदूों को इंडिया में खट्टा करके और एक हिंदू राष्ट की मतलब क्या करेंगे कल्पना करेंगे समझो इस लाइन का मतलब क्या है अब देखो एक तरफ तो Muslims ने जो मतलब Muslim League थी उन्होंने क्या किया पाकिस्तान बनवा दिया लग से ठीक है और Muslim League कर रही थी कि हम मतलब Muslims के interest की क्या कर रहे है protect करेंगे उनके हितों की रक्षा करेंगे ऐसे ही भारत में कुछ संगटन थे वो भी चाते थे कि अब चलो जैसे इनोंने बनवा लिया तो हम भी मतलब भारत को एक हिंदू राष्टर बनाएंगे मगर हमारे बहुत सारे जो लीडर्स थे उनका मानना था कि भारत सभी धर्मों को क्या दे बराबर priority दे सभी धर्मों को equality दे और कोई भी धर्म मतलब महान ना हो आपको पता हमने चाहा कि हमारा जो देश होगा न भारत वो कैसा होगा secular होगा secular country होगा और secular देश वो होता है जहाँ पर सभी धर्मों को वगराबर equity मिले इंडिया ऐसा देश ना वने जो एक धर्मके लोगों को जादा प्राइविटि की दे बोले और दूसरे धरम के लोगों को क्या बोले Sipis bisa नहीं हो इसा हमारे भारतिया जो नहीं चाहते दे वो चाहते थे कि कोई सा हैoten उसिंवी सीटीजन से उनका कोई सा भी धरम हो किसी और दर्ण को मानते हो तो धर आईडिया को जादा जन्म दिया आई एक आईडिया को जादा बल दिया उन्होंने का कि इंडिया कैसा कंट्री होगा इंडिया विल भी सेकुलर नेशन तो इस आईडियल पर जादा फोकस दिया इस सिद्धांत पर जादा फोकस दिया कि भारत जो देश होगा सेकुलर नेशन और यह जो idea है secular वाला यह हमारे भारतिय सम्मेदान में भी लिखा गया आपको पता है 1976 में हमारे सम्मेदान में amendment किया गया था और उसमें secular word को add किया गया था और हमारा एक fundamental light है right to freedom of religion वो fundamental light कहता है कि भारत में कोई सा भी religion हो सभी धर्मों को हम क्या देते हैं equal freedom देते हैं कोई भी व्यक्ति कोई सा भी धर्म क्या कर सकता है अपना सकता है तो हमारा सम्मेदानी secular हमारे सम्मेदान में secular के बारे हम कहा गया है हमने कभी भी यह नहीं कहा कि भारत मतलब एक ही एक धर्म के लोगों का होगा ठीक है और आज भी तब से लेके आज भारत क्या है एक है भारत मे यूनाइटेड और यूनाइटेड रहना भी चाहिए तो यह है हमारे भारत की समयदान का प्रियेंबल जहां पर लेखा हुआ है कि भारत कैसा होगा We the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic तो यहां पर लेखा हुआ है कि भारत कैसा होगा, sovereign होगा, socialist होगा, secular होगा, democratic होगा and republic होगा और हम सबको justice प्रोवाइड गराएंगे, liberty प्रोवाइड गराएंगे, equality प्रोवाइड गराएंगे और fraternity प्रोवाइड गराएंगे तो यह secular वाला जो concept है हमारे समयदान में भी लिखा हुआ है तो यहाँ पर भारत का partition जो हुआ था, इंडिया का partition हुआ था, यह complete होथा यह पूरा की पूरा topic ठीक है तो दो topic हमारे इस chapter के complete हो चुगे है, अब एक topic और बचाए, unification of states उस वाले topic को भी हम cover करेंगे और उसके बाद हमारा chapter finish हो जाएगा, so thank you, thank you so much, keep learning, keep enjoying and God bless you all